So Hello Guys, आज मैं बात करने जा रहा हूँ Finance and Fub कार्टून के बारे में एक कार्टून काफी पॉपिलर है इंडिया में और काफी बच्चे से पसंद करते ये Finance and Fub ये कार्टून ऐसे कार्टून है कि इसमें Finance and Fub दोनों भाई होते और ये दोनों भाई काफी scientific inventions करते और फिर काफी adventures ये चीज़े करते हैं जिसे बच्चे काफी attractive होते है और ये अपने summer holidays में ही मस्त मजा करते हैं ऐसी सारी बहुत सार invention करते हैं और adventures चीज़े करते रहते हैं तो ये कार्टून में फूरा ये ही है और इसमें आज में बताने वालाओं की Candence Candence जो finance and fub की sister होती है वो हमेशा अपनी mom को जाके बताना चाती है की mom इन लोग ने देखो आज ये किया वो किया इने punishment दो बट हमेशा हमेशा और हमेशा ही जब भी ये कुछ येकल लेके जाती है प्रूफ तो या प्रूफ खतम हो जाते है या प्रूफ खराब हो जाता है ऐसे बहुत सारी चीज़े हुई है बहुत बहुत हुई है तो आखिर कर Candence का भी बता पाती है अपनी mom को finance and fub की real story या नहीं बता पाती है तो ये काफी mysterious था और finally चार महने पहले ही इसका एक show आ चुका है अभी वह English में पता नहीं बहुत डब हुआ है कि न हिंदी में बठवा चुका है और इस चीज़ में Candence ने finally अपनी mom को बता दिया with all proof और ये चीज़ आपको जरूर देखने मिले कि Disney XD पर जो मेरे description के link पर है तो ये इसे ये लोग कुछ modify कार करते finance info और तब उसकी mom आती है तब ही Candence अपनी mom को लेकर जाती है तो उसकी mom देख लेती है और उसकी mom को realize होता है कि मतलब कितनी बड़ी गलती की मतलब कितने समय से मुझे Candence बूलती आती थी कि मौम देखो रहे लोग ये कर रहे वो कर रहे invention कर रहे कितना खत्रा ले रहे बट हमें समुझे करता है कि जूट बोल रहे पर आज finally finance info को मतलब रंगे हाथों पकड़ लिया उसकी mom ने तो Candence की खाः फाइनली जीत हो जाती है तो इसके बाद ही होता है कि Candence की mom finance info की mom उसकी mom बहुत गुसा होती है उसके dad भी गुसा होते है और finally उसको punishment मिलती है दोनों भाईयों को उन्हें reformatory school भेचा जाता है जिसे हम हिंदी में बाल सुदर घर भोलते है जो एक prison होता है बच्चे लोग के लिए वहाँ पर उन दोनों को भेजा जाता है और इस मतब काटून के जो एपिसोड है इसमें दिखाया गया वो बस में उलग जा रहे है तो आखिर finally Candence ने बस्ट कर दिया है कि आपको देखना है यह यह एपिसोड देखना है तो आपको डिस्कूप्ट डिस्कूप्शन में के लिंग मिल जाएगा आप उससे देख सकते हैं कि आपको बस्ट फिर यह कहानी है इसकी अच्छी है मतलब Candence फानली बस्ट कर देती है कि मतलब यास की में रंगत पकड़ लिया है और यह हमें बहुत बहुत होती है कि Candence का बता है कि उसकी मौम का मालूम पड़ेगा हमें समय सा इत्दम बैचेनी से हम रहे सालों से चल रहा है फानेंस इन फानल उसकी मौम का मालूम पड़ जाता है तो काफी इंटरस्टिंग है काफी मज़ा आता है तो आप सभी का पता है कि यह काट्टून क्या है और केंडन से फानेली बस्ट कर दिया है तो डिस्क्रिप्शन में लिएंक है आप जाके देख सकते हो थैंक यू एंड डोंट फ़केट लाइक और सब्सक्राइब